जय श्री राम मित्रों, BABA KA AASHIRWAD S P M channel पर आप सभी का स्वागत। कमेंट बॉक्स में आए प्रश्नों में से आज हमने आपके लिए जो प्रश्न चुना है कि पूजा के समय जब आपको लंबी लंबी उबासियां आती हैं, आपके आंसू टपकने लगते हैं या रोंगटे खड़े होने लग जाएं, तो ये संकेत हमें क्या प्रदर्शित करते हैं। पूजा के समय जब कोई व्यक्ति आराधना करने के लिए बैठता है, भगवान के सामने हाथ जोड़कर दिल से प्रार्थना करता है और पूजा के लिए जप तप नियम हवन या धूप दीप नैवेद्य लगा करके अपनी प्रार्थना करता है, करुण पुकार करता है, तो उस समय जब वह ध्यान के लिए बैठता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं जो भी साधक वृंद हैं वो जानते हैं जितने समय तक आप जाप करते हैं उस जाप के करने के बाद उससे दुगना समय यदि आप ध्यान के लिए प्रदान करते हैं तो आपकी आध्यात्मिक उन्नतियों में चार चांद लगते हैं। भगवान का आशीर्वाद आपको प्राप्त होता है, आपके मंगल ही मंगल कार्य होने लगते हैं, प्रसन्नता हमेशा आपके चित्त में भरी रहती है, आपका दिल आनंद से भरा रहता है। ध्यान आत्मा की शुद्धिकरण का सबसे बड़ा उपाय है। जैसे हवन करते हैं तो वातावरण शुद्धि होती है, प्रेत शुद्धि होती है, उस स्थान से नकारात्मक ऊर्जाएं पलायन कर जाती हैं, भाग जाती हैं, डाकनी शाकनी चुड़ैल जो भी प्रेत बाधा होती हैं वह हवन पूजा पाठ से चली जाती हैं। क्योंकि जिस स्थान पर, स्थान तो एक ही है, जैसे आप अपना एक कमरा समझ लीजिए, वहां पर अगर सोफा डला हुआ है या आप कोई कूड़ा करकट इकट्ठा करना चाहते हैं तो वह एक स्थान लिमिटेड होता है। ऐसे ही आपका घर जिसमें यदि प्रेत बाधाएं भी हैं और यदि आने वाली पॉजिटिव शक्तियां आपके इष्ट देव आराध्य देव की शक्तियां हैं, तो उन दोनों ऊर्जाओं का कंपैरिजन चलता है। जब एक ऊर्जा ज़्यादा बढ़ जाती है तो दूसरी ऊर्जा को वहां से निकलना ही पड़ेगा, क्योंकि एक स्थान में ज़्यादा ऊर्जाएं एक साथ नहीं आ सकती और विपरीत ऊर्जाएं तो बिल्कुल भी नहीं। तो जिस प्रकार पॉजिटिव नेगेटिव का बैलेंस रहता है, तभी बिजली आपके पास उपकरणों में जाकर के उनका संकेत आपको देती है। बल्ब तभी जलेगा जब पॉजिटिव नेगेटिव फ्लो बैलेंस में रहेगा। तो आपके पास धनात्मक ऊर्जाएं, जो इष्ट देव की ऊर्जा है, वह ऊर्जा धीरे धीरे आपके पूजा पाठ जप तप नियम से जब बढ़ने लगती है, बढ़ती है, तब नकारात्मक ऊर्जाएं स्वतः ही वहां से जाने लगती हैं। परंतु वो जो आप जप तप नियम प्रेमा भक्ति में करते हैं, उसमें जब आप प्रगाढ़ होकर के ध्यान मुद्रा में आते हैं, तो उस ध्यान मुद्रा में आने के बाद आपके अंदर जो ऊर्जा, वो पॉजिटिव ऊर्जा आती है और नेगेटिव ऊर्जा जो निकलती है, उससे आपके रोम छिद्रों में से भी एक आनंद की महक अलग से आने लगती है।
आपके दिल के अंदर बहुत ज़्यादा खुशी भर जाती है। आपका दिल अपने आप बिना किसी अच्छी खबर के भी ऐसा अनुभव करता है कि आपको पता नहीं भगवान ने कौन सी अच्छी खुशखबरी आने वाली है, ऐसा महसूस होने लगता है। दिल अपने आप बाग बाग खुशी से भर जाता है। तो जब आपके अंदर वो ऊर्जा प्रवेश करने लगती है उस भगवान की ध्यान के माध्यम से, जब आप पूजा स्थान पर बैठे होते हैं तो पूजा में जैसे ही आप तन्मय होने लगते हैं, एक लय, एक वेव्स की तरह समाने लगते हैं, तो आपका मुंह खुलने लग जाता है और आपको लंबी लंबी जमाइयाँ आने लगती हैं और आप आ, इस तरह से करने लगते हैं। तो जब आपको लंबी लंबी जमाइयाँ आने लगती हैं, उबासियाँ आने लगती हैं, आंखों से अपने आप जल बहने लगता है। वह रोने वाला आंसू है, आंसू नहीं होते हैं, वो ध्यान के अंदर अपने इष्ट देव के प्रति जो आपकी प्रेमा भक्ति है, ऐसे जैसे कि आपने उन्हें छू लिया हो, जैसे पा लिया हो, तो अपने आप आंखों से अश्रु बहने लगती हैं, बड़ी बड़ी जमाइयां आने लगती हैं। इतना मुंह खुल जाता है कि आपको आमतौर पर जो नींद वाली उबासियां आती हैं वैसी उबासियां नहीं होती हैं, वो वो जमाइयां हैं, वो अलग प्रकार की ऊर्जा का संकेत आपको करती हैं कि जो उबासियां आती हैं उस समय आपके इष्ट देव, आराध्य देव की ऊर्जा आपके अंदर प्रवेश करती है और उस ऊर्जा को शरीर धीरे धीरे अपने अंदर समाहित करने के लिए वह जो रास्ता खोलता है वह जमाई लेने का एक संकेत आता है। ऐसे ही जब कभी आप ज्यादा प्रेमा भक्ति में बढ़ते हैं तो आपके आराध्य देव के प्रति जो आपका समर्पण है, जो उसमें मिलन का एक भाव है, उससे अश्रु धाराएं बहने लगती हैं। जैसे जब भरत जी राम जी से मिलने गए और उनकी चरण पादुकाएं लेकर के आए, उस समय जब वो भगवान राम से मिले थे भरत जी, तब उनकी आंखों से अश्रु धाराएं रुक ही नहीं रही थी। भगवान से जब मिलन होने वाला होता है तब अपने आप आंखों से आंसू आने लगते हैं। वो रोने वाले आंसू नहीं है, इमोशनल टचिंग नहीं है, वो अपने ही प्रकार की एक भक्ति रस के अंदर आपका अनुभव भगवान आपको कराते हैं कि बेटा मैं तेरे पास ही हूं और तुझसे जल्द ही साक्षात भी मिलने वाला हूं। तो अनुभव होने लगते हैं हमें। वो एक अनुभव है कि आपकी आंखों से अश्रुधारा बह निकलती है, आपकी उबासियां इतनी बड़ी हो जाती हैं कि जो होठों के किनारे हैं, कई बार तो ये मुंह बंद नहीं होता और ये फटने लग जाते हैं। इतने तगड़ी ऊर्जाओं का संचार इस जो पूरे वर्ल्ड के अंदर बताया जाता है, एक साइंस बोलती है कॉस्मिक एनर्जी होती है, तो वो कॉस्मिक एनर्जी भी भगवान की एक ऐसी ऊर्जा है जो एक एटम को भी स्थिर नहीं रहने देती और एटम के अंदर भी, अणु के अंदर भी इतनी ऊर्जा होती है कि वो लगातार हमेशा ऐसे मोशन करता रहता है, जिसे ब्राउनियन मोशन भी बोल देते हैं। ठीक है, अलग अलग साइंस के स्टूडेंट हैं जो वो साइंस में भी पढ़ते हैं। विज्ञान की बहुत सारी ऐसी तथ्य हैं जिन्हें आप खोजना आरंभ करेंगे तो स्वयं वैज्ञानिक भी आज तक ये नहीं बता पाते हैं कि उस एटम में एनर्जी आई कहाँ से। एक पड़े हुए धूल के कण में भी कहाँ से एनर्जी आ जाती है, उसमें इतनी ऊर्जा कहाँ से समाहित हो जाती है कि वो लगातार ऐसे हिलता रहता है डस्ट पार्टिकल की तरह। तो वो ऊर्जाएं दिखती नहीं हैं, वो आपको सिर्फ अनुभव होती हैं उनकी, जो आने की और जाने की जो शक्तियां हैं उनके अनुभव आपको रह जाते हैं। तो जो है बार बार उबासियां आना, मुंह खुलना, आंखों से आंसू गिरना या शरीर के अंदर ऐसे अपने आप कंपन हो जाना, कभी कंपन आपका रीढ़ की हड्डी में होगा जिसके अंदर आपने सुना है कुंडलिनी शक्ति ऐसे ऊपर की तरफ बढ़ती है, जो ढाई कुंडल मार के सांप की आकृति में हमारे सबसे नीचे केंद्र, रीढ़ की हड्डी के सबसे नीचे वाले केंद्र मूलाधार में व्यवस्थित है। और जब वह जागने लगती है तो वह रीढ़ की हड्डी के स्नायु तंत्र से ऊपर की ओर बढ़ती है। ईड़ा, पिंगला और सुषुम्ना नाड़ियां जो हमारी गर्दन के इस हिस्से पर पीछे हैं, यहाँ से जब वो ऊपर की तरफ बढ़ने लगती हैं तो आपको अलग अलग प्रकार के संकेत मिलने लग जाते हैं, भगवान के अलग अलग अनुभव होने लगते हैं। उन्हीं अनुभवों में से उबासी आना, आंसुओं का अपने आप गिरना और शरीर में जो कंपन होना है वह अपने आप होने लगता है। ये सिर्फ भक्ति के अनुभव हैं। इनमें आप ये ना समझें कि आप पर किसी प्रेत का साया हो गया है, ये पता नहीं कोई भूत प्रेत आने लग गए हैं और हमारा तो पता नहीं अलग अलग प्रकार का शरीर में संचार होने लग गया है, हमें तो पूजा पाठ छोड़ देनी चाहिए। ऐसा कभी नहीं करना। ये भगवान की आपके ऊपर होने वाली आशीर्वाद की तरंगें हैं। उन तरंगों को आपने महसूस करना है, उस पॉजिटिविटी को, उस धनात्मक ऊर्जा को आप अपने शरीर में संजो सकें, उन एहसास को, उन भावों को भगवान के प्रति जो आपके शरीर में उभर रहे हैं, संकेत दे रहे हैं भगवान अपनी ऊर्जा का, तो उसे आपको समझना चाहिए। कुछ जो अनजान व्यक्ति हैं, इन बातों को नहीं उन्होंने कहीं सुना है या समझा है, तो वो व्यक्ति बड़े ही उद्वेलित हो जाते हैं और जल्दी जल्दी में वो अपने इन संकेतों को बुरा समझकर उस ध्यान की मुद्रा को समय घटा देते हैं या उस ऊर्जा को सहन नहीं कर पाते। क्योंकि किसी भी स्थान में किसी गिलास में पानी तभी आएगा जब उसमें थोड़ा सा स्थान होगा और वो उसको झेलने के लायक होगा। जैसे कहा जाता है, शेरनी का दूध सिर्फ स्वर्ण के पात्र में ही रखा जा सकता है और किसी भी बर्तन में, किसी भी धातु के बर्तन में आप उसे रख लीजिए, वह उसमें छेद करके बाहर निकल जाता है। ऐसे ही यदि आप भगवान के प्रति दृढ़ संकल्पी हैं, अपनी भक्ति भावना से हटते नहीं हैं, उन अनुभवों को भगवान की कृपा समझकर अपने प्रार्थना के बलबूते से भगवान से वह अनुभव प्राप्त करते हैं, तो आप और भी ज़्यादा आध्यात्मिक ऊंचाइयों को प्राप्त कर लेते हैं। आपकी वाक सिद्धि हो सकती है, आपकी दिव्य दृष्टि खुल सकती है, आपके सहस्रार चक्र में अनेक हजारों सूर्यों का प्रकाश आपको प्रदर्शित हो सकता है, दिखाई दे सकता है ध्यान में। तो ये संकेत हैं कि आपकी आध्यात्मिक उन्नतियां हो रही हैं, इनको बुरा ना समझें। और इसी प्रकार की अन्य जानकारियां भी हम आपके लिए अन्य वीडियो में लाते रहते हैं। आप हमारे चैनल पर जुड़ें, इंस्टा आईडी है baba ka AASHIRWAD, उस पर जुड़ें, अपनी समस्याओं को कमेंट बॉक्स के माध्यम तक हम तक पहुंचाएं, या हमारी लाइव में जुड़ें, baba ka AASHIRWAD S P M channel की लाइव में जुड़ें और अपना सरल समाधान फ्री ऑफ कॉस्ट प्राप्त करें। आप अपनी समस्या समाधान के लिए हमारे phone number nine four six seven eight two zero two eight five, चौरानवे छः सौ अठहत्तर बीस दो सौ पिचासी, नौ चार छः सात आठ दो जीरो दो आठ पाँच पर संपर्क कर सकते हैं और अपनी किसी भी समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। दरबार भी लगाया जाता है हर शनिवार और इतवार को। बाबा बालाजी की कृपा से, माता रानी की कृपा से दरबार लगाया जाता है, जिसमें भक्तजनों से जुड़ते हैं, उनकी समस्याओं का समाधान करते हैं। तो बाबा जी की कृपा के अनुसार आपका जीवन मंगलमय बना रहे और आपको किसी प्रकार का कोई कष्ट ना हो, इसी शुभकामना के साथ आपसे हम उम्मीद करेंगे कि आप कमेंट बॉक्स में अपने गुरुदेव का, अपने इष्ट देव का जयकारा जरूर लगाएं। जय श्री राम।